नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स मनोजवं मारुतु तुल्य वेगं जितेंद्रियं बुद्धिमतां बरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतु मुख्यं श्रीराम दूतं शरणं प्रपध्ये कर दो करे के लिएषया युछन पर나icutर तुल्स करो करे लिए स हाए, से आदिए बuçार मेंचा कि वालन्द काथ खंटए श्रूट बनकी घ्रुद करता. प्यूम्स प्यूम्स व्लाए लाध अथन्साइब्स जन्टलमन, हम सब लोग समाज के उस तपके को रिप्रेजन करते हैं, जो समाज चलाता है और उसकी रहनुमाई करता है इसलिए अगर समाज चरित्र, आदर्श और न्याय के लिए हम सब की और आख उठा कर देखे तो ये उसका अधिकार है और अगर उसको इसमें कोई दोश दिखाई दे और वो अंगुली उठाए, तो उसके शक को दूर करना हम सब का करतव ये है ये हैं श्री विलासराउट चोधरी, येसा क्या आप जानते हैं, श्री चोधरी स्टेट मिनिस्टर है आज इन पर तरह तरह के इलजाम लगे हुए हैं का जाता है, कि इनकी रतलाम की दवाई बनाने की फैक्ट्री में, बीमारों को ठीक करने वाली दवाईयां तो कम बनती हैं, लेकिन नौजवानों को मौत के मूँ में धेकलने वाली मेंरिक्स, कोकेन और ब्राउन शुगर कुछ ज्यादा ही बनती हैं भाई भतीजावाद और धश्टाचार के इलजाम भी इन पर हैं दरसल इनकी एक CBI इंक्वाईरी कराई गई थी लेकिन इससे पहले कि इंक्वाईरी की रिपोर्ट सरकार तक पहुँचे नजाने वो फाइल, सीक्रीट कस्टडी से कब और कैसे गायब हो गई सिर्व इतना ही नहीं उस इनक्वाईरी से जुड़े हुए सारे आफिसर्स एक बस एक्सिनेंट में उस वक्त मारे गए जब वे डिपार्टमेंट के किसी काम से पूना जा रहे थे वे सब लोग एक ही बस में क्यों और किसकी प्लानिंग से इकत्था हुए थे ये पहली आज तक पहली ही बनी हुई है बिलासना और चोधरी पर लगे इल्दाबात में कितने सच्चाई के करीब हैं और कितने शक के इसका फैसला करने के लिए सेंटर ने एक इनक्वाईरी कमिशन बिठाने का निरने लिया है इस कमिशन को अपने रिपोर्ट त्रीन महिने का इंदर देनी होगी कमिशन के चेर्मन होंगे रिटार्ड जस्टिस कृष्टन कांथ धर्मादिकारी अल्दी बेस्ट थैंक्यू सार सिधार्थ कृष्ण कांथ धर्मादिकारी नेम सिधार्थ धर्मादिकारी सान अफ कृष्ण कांथ धर्मादिकारी एजुकेशन बीकॉम पासिंग मार्क्स एटी एट परसेंट कृष्ण कांथ धर्मादिकारी भाई ये किशन का धर्मादी कारी वही तो नहीं है, 65 के I.S. के बैचवाले, मौनादाबाद के है, जी आच्छा, अरवे वो तो मेरे बच्पन के दोस्त है, अच्छी तर जानता हूने, तो तुम उनके बेटे हो लेकिन एक पार्टी में उनसे मुलाकात हुई थी, वहां कह रहे थे वो कि उनका बेटा तो किसी पुलिस टेनिंग कॉलिज में टेनिंग ले रहा है, वो मैं नहीं हूँ, अच्छा, तो तुमारा चोटा भाई होगा, मेरा कोई चोटा भाई नहीं है, वो दूसरा है, दूसरा सोतेला होगा, अच्छा, तो इसका मतलब यह हुआ, किशन कान जी के दो बीवियां है, बले छपर उस्तम देख ले, ऐसे लगते हो तो नहीं थे, अब तो पांचे उंगल्या घी में है, खुब मज़े उड़ा रहे होंगे, ये बताओ, तुम लोग सभी कठे रहते हो या, अलग-अलग, आप मेरा इंटर्व्यू ले रहे हैं या मेरे पापा का, अरे बेटा, एक स्कूल में कई साली कठे बड़े हैं, उनके बारे में जानकारी लेना चाहता हूँ, भाई ये बताओ, के, ये किशन कान जी किस औरत के साथ ज्यादा रहते हैं, यू पास्टर्ड, फिकर मत करो, सिना है चौंगे न हमें देखकर, के हम एक मंत्री होकर आपके आफिस में खुद आए हैं तबीयत खुश हो गए ये सुनकर, जब हमें पता लगा के आप इंक्वारी कमिशन के चेर्मेन लिउक्त हुए हैं बेढ़ जाओ हमारे देश में, इमानदार और सच्चे आदमी की कोई कदर नहीं करता अब देखिए न, आप जैसे क्लास वन गजिटेड आफिसर के लिए सरकार ने क्या किया आपको इस केस में कितनी दौर धूप करनी पड़ेगी कम से कम आपको एक एर कंडिशन गाड़ी तो दे देते, खेर कोई बात नहीं मैं अपनी तरफ से आपको एक इंपोर्टेड एर कंडिशन गाड़ी भेंट करता हूँ सक्सेना साफ, जी, इनको गाड़ी की चामियां दे दीजिए बस अब आप जल्दी से इंक्वारी की रिपोर्ट सरकार को भेज दीजिए और फिर मेरी तरफ से परिवार सहित सुर्जर रेंग घूमाईए वहाँ मैं बेंक का इंतिजाम भी करवाज हूँगा पिलासराव जी, आप थोड़ा अपने दाएं घूम जाईए जी हाँ, वो कैमरे में चेहरा पूरा आजाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा मंदरी जी जब मुझे इस इंक्वारी कमिशन की जिम्मेदारी दी गई तो मैं सोच रहा था कि इतने बड़े आदमी के खिलाव गवाही कौन देगा फर देखे कमाल, आज ही मैंने आपके इंक्वारी शुरू की और आज ही विलास राव चौधरी खुद अपने खिलाव गवाही देने चला आया मेरे खैल से इस फिल्म से अदालत कम से कम इतना तो मान लेगी कि इतनी बड़े रिश्वत देने का मतलब है कि दाल में जरूर कुछ काला है लेकिन धर्म अथिकारी साहब पहले तो आपको अदालत में ये साबित करना होगा कि ये रिश्वत है दुनिया जानती है कि लोगों की मदद करना और दान देना विलास राव चौधरी की आदत है एर कंडिशन कार, सुर्जलेंड की सैर, बैंक का काम, इतना बड़ा दान तो कोई दानवीर भी नहीं दे पाया है मंत्री जी, आपको पसीना आ गया है एर कंडिशन की आदर जो है और अनफॉर्चनेटली ये ओफिस एर कंडिशन नहीं है लेकिन आप आदर डाल लीजिए, क्योंकि हिंदुस्तान की जीलें अभी एर कंडिशन नहीं हुई है और आप महां बहुत जल जाने वाले है धर्मादिकारी जिलाओ मत तुम जा सकते हो भिलासनाव चौधरी, तुमारी एर कंडिशन कार की चावी क्रिशन कांद धर्मादिकारी एक बात याद रखना विलासनाव चौधरी के खिलाफ तुमें कभी कोई सुबूत नहीं मिलेगा चल, कल नो कड़ में मिलेगा भाईया, आज का अख़बार पढ़ा था क्यों, ऐसी क्या बात है इसमें पापा को विलासनाव इंकवारी कमिशन का चेर्मेन मनाया गया है कितनी बड़ी जिम्मेदारी सौपी गई है पापा को जो आदमी बाइस साल से अपनी घर के जिम्मेदारी को नहीं निभापाया वो दूसरों के जिम्मेदारी क्या निभाएगा सिधार, आगे बेठे मा, तुम सोईनी अभी तक नहीं, तेरा ही इंतजार कर रहे थी ला, मैं खाना गरम कर दूँ रहने दो मा तेरा इंट्रव्यू कैसा रहा ओफो मा, छोड़ो ना इंट्रव्यू को तेरी पापा काफी देर तक तेरा इंतजार करते रहे कह रहे थे, बहुत जरूरी काम है कल उस घर बुलाया है क्या हुआ, खाना तो खाले सिधात, मैंने कुछ कहा तुझे तेरे पापा ने तुझे बुलाया है क्यों, दादी मा के ताने सुनने के लिए अगर वो तुम्हे ताने देती है तो इसमें तुम्हारी बेज़ती नहीं होगी कुछ भी हो, वो तुम्हारी दादी है लेकिन उन्होंने कभी मुझे अपना पोता नहीं समझा भीया मैं जानता हूँ, तुम क्या कहना चाहती हो यही ना के मैं पापा को मिलने जाऊं तुम क्या समझते हो, मैं जानती नहीं कि तुम्हारे दिल पर क्या बीथ रही है भाईया, मेरी लेना से ही, अपने लेना से ही, पर मा के खातिर तो उस घर जा सकते हो, उसके चहरे पर तुम्हारे जाने से मुस्कुराहट आजाएगी भाईया पापा है, तुम्हारे सुबह सुबह अपनी मनूज सूरत लेकर यहां क्यों आये हो, अभी तो महीना पूरा नहीं हुआ, पहली तारीक को बहुत दिने है, मुझे पापा ने बुलाया है, पापा ने बुलाया है, ना चाने क्या जादू करती आउस वरत ने, मेरे बेटे पर, सारे खांदान की इजट मिट्टी में मिलाकर रखती है, दादी मा, बहार के लोग मुझे बीबी जी कहके बुलाते हैं, निकल जाओ यहां से, सिदार्थ, बेटा कल जो तुने मिस्टर करे के साथ हरकत की, अच्छा नहीं किया, अपने गुस्से पर काबू करना सीखो, मैंने तुम्हारे लिए एक अच्छी नौकरी का इंजाम किया है, इस आदमी से मिलेना लेकिन उसे यह मत बताना कि तुम मेरे बेटे हो, नास्ता ठंडा हो रहा है, दरसल यह आदमी रुकमनी का मसेरा भाई है, अच्छा पिटे, उसकी यहां आने की हिम्मत कैसे हुई, मा, कभी-कभी तुम सिधार्थ मेरा अपना खून है, मेरा अपना बेटा है, पर मेरा पोता कभी नहीं हो सकता, हाँ, हाँ, पता हुँ, तुम्हारा कोई नहीं लगता, पिछले बाईस साल से तुम्हारी लगातारे रच सुनते सुनते मेरे कान पक गए, उसे पैदा करके मैंने तुम्हारे वंच को कलंकित किया, तुम्हारी मर्यादों को मिट्टी मिला दिया, आज सुनलो मा, अगर उस परिवार को अधिकार ने मिला तो उसकी वज़ाद तुम हो, अगर मैंने तुलसी को अपनाया है तो उसकी वज़ाद तुम हो, ना तुम्हारी आंखों मैंने पोते की चाहत देखे हुथी, ना जिन्दी की पर इस गुटन का सामना करना पड़ता, हाँ, हाँ, पता है, लेकिन अब वो दिन भी दूर नहीं, जबके मा बेटे दोनों, हमाई जादा तक मैं हिस्सा लेने चले आएंगे, मात तुलसी ने कभी रुकमनी का अधिकारों को छीनने की कोशिश नहीं की, उसने तो हमें अपनी कोक का दान दिया, इस वंश को चलाने के लिए पहला चिराक दिया, पहला धर्मा दिकारी दिया, ये तो भगवान की किरपा हुई कि रुकमनी ने गौतम को जनम दिया, गौतम और सिधार्त मेरे लिए हमेशा एक थे और हमेशा एक रहेंगे, इन लोगों को ना मैंने पहले कभी अपनाया था ना मैं आब अपना हूंगी, और याद रखना, इस घर का और हमारे वंच का हगदार सिर्फ गौतम है, मेरी बहू और तुमारी धर्नपत्नी रुकमनी की कोक से पैदा हुआ गौतम, गौतम, कृष्नकांत, धर्मा दिकारी, हुआ है आपका आपका गौतम है। ग्लाव। हुआ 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 है वुआ चुआ हुआ हुआ कंम फुआ न चुआई हुआ हुआ पार ओ haftान 0 लुट्सी ले, अगुटन बृटन सबसेऊ पैनन खर्मप Cristo चाहिक, नगूर अगुटन अगुटन क्या नगुटन बोल क्या है यहा onion गौतम, अगर तुम धर्मादी कारी की बेटे नहीं होते, तो अभी तक मैं तुम्हारे खिलाफ बहुत सीरियस एक्शन ले चुकवा होता हूँ I'm sorry sir It's too use being just sorry अगर तुम्हारे घर में कोई प्रॉब्लम्स है तो उसके फ्रस्टेशन इस तरह थोड़ी नकालते है Control, अपने आप पे control रखना सीखो, अभी तो तुम्हारे करियर की शुरुआत है और बेटे, एक कमिशनर की हैसित से नहीं है, बलके तुम्हारे बाप की दोस्त की हैसित से, मैं तुम्हें एक सलाह देना चाहूँगा कि अगर तुम अपने बाप की इज़त को बढ़ा नहीं सकते तो उसे कम भी न करो तुम्हें शायद मालूम नहीं कि इस चहर में तुम्हारे बाप की कितनी इसत है You may go now Sir, आपसे एक request है आइंदा से आप मेरे पापा के बार में याद ना दिलाए तुम कितना कहरी थी इस बार, बिजली का बिल कितना है? 180 रुपय 180 रुपया ये और ये 400 रुपय थे रहे लिए मेरे लिए? तु गहरी थी ना कि कोई पंजाबी सूट चाहिए तुझे रख ले, रख ले अब रहने भी दीजे शादी के बाद सलवार कुर्ता पहनेगी या तारी? अरे तुलसी मेरे दो बेटे हैं लेकिन पेटी तो एक ही है इसलिए जब तक ये अपने बाप के घर में है ये वो पहनेगी जो इसका दिल करेगा हाँ जब ये अपने ससुराल चली जाएगी तो वो पहनेगी जो इसके मियां का दिल करेगा ठीक है, मगर अब आप पिना बंद करिए ओफ हो तुलसी कमाल है अज अपनी बेटी का रिष्टा इतने अच्छे घर में करके आया हूँ तो क्या मैं दो पाइग् भी न पयों साथ weapon पापा अब बॉल्लेड़ी चार पैड़ पी चुके हैं ने दो पैड़ पीएँ चार पैड़ अरे मैं नम्ने दो पत is चार पैड़ अच्छा बाबब way अब मैं इतना ख़तम लून तो फिर मैं चला जाऊँगा अच्छा मैं चलता हूँ तुलसिया पापा आप से ररुकी मैं से दाद को भेजती हूँ वो आपको छोड़ाएगा अच्छा मैं चला यह होगा सिधात उन्हें उस ख़ट छोड़ा जा सिधात जाकर बोल दो उन्हें अगर नशे के हालत में गाड़ी नहीं चला सकते तो वापस जाने के लिए अपने लाडले गौतम को साथ ले आया करें मैंनी जाता हूँ लाडले तो उनके तुम भी हो लेकिन यह उनकी बदकिस्मती है कि उनकी प्यार को तुमने कभी समझा नहीं ठीक है मैं ही टेक्सी से उन्हें छोड़ाती हूँ मा तु चुप क्यों है मैं जानता हूँ तुम इसे नाराज है बेटा लेकिन तुम मेरी जिंदगी का चांद है मैं जानता हूँ मैं तेरे तेरे लिए एक अच़ा बाप साबित नहीं हो सकते नीकिन तेरी मा के लिए एक अच्छा पति जरूर साबित ख़आँ मेरा यगीन करो यगीन करो कॉता बेटा मैं गौतम नहीं हूँ खर दो दो और दो खो दो खिए, खिर तो खिए खिए घए मैं दिएको मैं दिएको मैं दोगे खिएको लगता है तेरे पापा आ गया है आया नहीं, लाया गया है शराब के नशे में धुत करके भेजाया है उसे हे भगवान, ये मा बेटी ना जाने कौन से जनम की दुश्मनी निकाल रहे हमारी खानदान से प्राब करके दो प्राब की पिर उनरा रहे हमारी धुश्मनी प्राब लागेर खाने का घट अ सरादाना से जनम च। प्राब काड़ में प्राब करके भागेरा है बार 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 करता है सब्सक्राइब भी से लिए रहाँ आपर सिद्धाद बेटा तू नहीं जानता मैं तेरे को मैं तेरे को बहुत प्यार करता हूं अब दू घर जा घर जार मा से कहना है कि मैं ठीक तार घर पहुंच लिया मा को बहुत फिगर होती है मेरी मैं कौतम लुपिज़ पहले के पैसे दे बहुत उदार हो गए है देदूंगाद न यार कड़की चल रही है है चल्ला, बुड़ाओ, दुआ, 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 और दुआ, लो, आ गया बोर, जला है दिल, जला है जहाँ, इस जलती दुनिया को छोड़ कर जाओं कहाँ, आओ यहाँ, आओ यहाँ, शायर याजम आईए, तश्रीफ लाईए, क्या हुआ, नौकरी मिली, कहाँ यार, अरे, नौकरी और डिगरी की बात अपने सामने मत कर, राजा उने कभी नौकरी किया है क्या, राजा और आम, हाँ, राजा, यंग मैं, आज मैंने तुम लोगों को यहाँ इसलिए बुलाया है, कि जिन्दगी की नई शुरुवात से पहले, और पुलीस ट्रेनिंग की कड़ी मिहनत के बाद, तुम लोग जिन्दगी का लुथ उठाओ, खाओ, पियो, and have a nice time, boys. अपनी तारीफ हो रही है, अपनी बात ही है, जहां चार आदमी जमा होते हैं, अपनी बात करते हैं, पूरी इंडिया में, विक्र मात का तुखा तू, हम कहते हैं, 12 साल में कचरे की दिन भी फेड़ जाते हैं, पर ये दोनों, 24 सालों से वही के वही है, लगता है, कुछ पहन के सोता हूँ, नहीं पहन तो आगी नहीं, अरे बिल्कुल, पुलिस कमिशनर बना दे, तो भी ये वर्दी नहीं बदले, मैं तो बन गया था, पुलिस कमिशनर, मैं नहीं बने तू, सर, तुम दोनों क्या कर रहा हूँ यहां, हम लोग आपकी तारीफ खाने आए थे, खाना, खाना खाने है थे, हमारी बचपन के दोसी है, अब ऐसे तुम लोगों दिखाने के लेए डाट रहें थे तो आम लोग के साथ तो घुली तेना केलते है घुली लगों खाने है तुम यहाँ बस देख रहे थी पार्टी कैसे चल रही इस सुपब डार इस फार आउट फार आउट फैंक्यू और सब को ठीक हुए जी सर थीक सब ठीक हराम कमाल खाता न इसलिए डगार आती थी तुम भी तो खा रहे थे मेरे को नहीं आती है क्या कर रहा है यार यह घर में बच्चे भी भूगें उनको नहीं खिलाओंगा कैर कब तक मा मंगे खाते रहेंगे नीचे करना नीचे करना चुपाना यार कितना नीचे करना ग्रांट सो पर ले जाओं कैर अरे मोटू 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 मरता भी नहीं आद्मिया हवल दार इमान दार हवल दार वफादार शर यह क्या हु रहा है सर आपकी तारीफ करेते हैं लोग यह लकिन कैसा आपने ब साथ में जबाइशाए न होगे न तो मेरा सिना खूषी से फूल गिया अस सर लेकिं तो बारा पेट फूल गया है मुझे बिल्कुल उल्लू का पठा समझ रखा है क्या कहा गए चाली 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 जाओ गजिरा ले लाओ आखि लाओ चूप आए, क्या बुझे यार? एक बिल्कानो से अखाली और के मैं लेक्याओ बेक्वे छयाओ अरे अभी अपी तो यह थी तो हां चली गई यार क्या पटा का थी यार किसी ने गारे कर नमदर दिखाई कहा यार सिधार, इता अरे घर अटा, अनलेके में बिलेड़ प्रेशर बढ़ गया है तु में बिलेड पर बाद है अब भाया, तुम तो जानते हो मा के बिमार की एता है कि वज़े क्या है पापा का इतने दून घर ना आना मैंने उनके ओफिस में फोन किया था तो पता चला वो बीमार है माने कहा है तुम उस घर जाके मालूम करके आओ पापा कैसे है मैं उस घर जाओ अपनी बेजदती कराने अगर तुम नहीं जाओगे तो मैं जाती हूं अरे सिदार्थ बैठे आओ आओ हरिया कागा मुझे पापा से मिलना है उनसे कहिए मैं आओ पापा पापा तुम सब लोग मेरे बेटे की पीछे क्यों पड़े हो इस घर की सुक्षानती के दुश्मन आखे चाहिए क्या तुम्हें मेरे बेटे की एक गलती के कारण इस घर को और कितनी सज़ाद होगे तुम लोग मैं सिर्फ ये मालूम करने आया था कि मिस्टर कृष्णकान धर्मादी कारी कैसे हैं क्यूंकि मेरी मां को उनकी बीमारी और अपनी बेटे की इज़्जत से जादा उनकी फिकर है और मुझे सिर्फ इस खर की इस खांदान की इज़त की फिकर है जिसके नाम पर एक बदनुमाद दाख बन गए हो तुम लोग चले जाओ यहां से और खबरदार तुई है दुबारा कदम रखा निगल जाओ यहां से चले जाओ फोरण बंड़र यहांस पाल जाओ चले जाओ पाल जाओ आर मैं वफा जाओ और यह इंस्पेक्टर शेबादुर आपके हाथों में लाल चुडिया बहुत अच्छी लगती है वेंजी ले लो बहुत अच्छी है अच्छा ये दे दो कितने हुए पुछ नहीं आपसे जास्ती थोड़े लेंगे आज कर्मा चौत है पच्छास देदी अच्छी ठीक है मा पापा चले आपको रुकमनी बेहन का व्रत खुलवा कर आना चाहिए था बर्सों से तो यही करता आ रहा हूँ आज यहां पहले आ गया तो क्या फर्क पड़ता है जिलसी तोलसी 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 मा, क्या हूँ आ मा को? सिधार्न, डॉक्टर मुकर जी को लेक रहा हूँ, जल्दी तुलसी पापा तुलसी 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 सुभे उसे समझा दिया था, कि आज करवा चोथ है, घर जल्दी आ जाना दादी मा, करवा चोथ सिर्व इस घर में नहीं है, कोई और जगह भी है आप, आप अभी तक है नहीं मैं चला जाओंगा तुलसी, तुम लेटी रो नहीं, आप फॉरण चली जाएए वो दिन भर की भूगी प्यासे, आपको इंतिसार कर रही होगी जाएए जाता हूं, जाता हूं गेता, मा का खयाल रखना पाप, शुक्रिया जाता हूं कर दो अरूपक को पर अरूपक को ऑख बात का बर्सं से फैसला नहीं हुआ वो आज हो जाएगा, रोबत. रुक्मनी, मुझे आने में थोड़ी देर होगी. अगर तुम नहीं भी आते, तो ये बिचारी क्या कर लेती? भूकी प्यासी तुम्हारा इंतदार करती रहती. इंतदार करते करते बेहोश हो जाती, शाद मर भी जाती. माँ, मैंने जानबूज कर आने में देर नहीं की. तुमने देर नहीं की, तुमसे देर करवाई गई है. वो तो रुक्मनी की मौत चाहती है, और तुम क्या चाहते हो? माँ, चिलाओ मत! माँ, मैं जानता हूँ, रुक्मनी भूखी प्यासी है. शायद तुम्हें पता नहीं की, उसकी क्या हालत थी. अगर मैं उसे ऐसी हालत में छोड़ कर यहां चला आता, तो माँ, मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर सकता था. आप एक अच्छे बाप तो बन नी सके. कमसकम एक अच्छे पती तो बन के दिखाएए. यह प्राक्टिस कर रहे हो, यह डांस कर रहे हो? बैसे अच्छे लग रहे हो. काँश, इस पंचिंग बैक की भी जबान होती. तो यह जरूर कहता, अरे यार, घर का गुसा मुझ गरी पर क्यों उतार रहा है? की और कॉस्च पनी ओरूर्य को बढ़ हो. आपनी लिए रहे हो. कर दो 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 झाल झाल तुमूपर के से पॉंची तुमूपर के से पॉंची। जब से तुमने मुझे हाई लाव्यू कहा है, मेरा दिल और किसी चीज में नहीं लगता। तुमूपर के से प्यार करते हो ना। इतनी सी बात कहने के लिए तुम सवेरे सवेरे यहां पर आई। बोलो ना। तुमूपर के से प्यार करते हो ना। हाँ। तु फिर अब जल्दी से के दो जो तुमने कल जिम में कहा था। प्लीज। प्लीज। हाँ। आई लव यू। फिर दे। जल्दी... आई लव यू। इतना जोड से क्यों चलाते हो। से प्यार से जिरा रॉमांटिक मूजमें। आई लव यूू। फिर कब मिल रहे हो। और किस से बात कर रहे है तैं। ओयू और वाँ। यह प्यार करने का स्टाइल, वो कमिशनर की बेटी है, तेरे से तरीका फूजके प्यार करेगी क्या, करे दोस्को अरे, हुआ, आगी, आगी क्या मतनला अरे, वे भाई नहीं, आरे अरे, यार, वे बेकार आदमी है, औरे भावने, यह बापरे अरे यार क्यों भूख रहा है एक तो नौकरी नहीं हफता नहीं जेव में धेला नहीं कुछ मेलेगा क्या तेरे को अरे अरे क्या करता है तू भी कुटा है वो भी कुटा कुटा कभी कुटे को काटा है क्या है और उसमें सब गयास भरी तो उसको काटेगा न तो उसकी गयास तेरे अंदर भर जाएगा तो गुबारी के तरह उपर चला जाएगा कि पास सुन नजीका आज़ा में आज़ा आज़ा है यह विचारी की बहुत बुरी हालत है चार दिन से गयास खाकर पानी पीकर जिंदा पेट लॉप बड़ा हो गया इसका तो इसके वाद से कहीं से चार हडियां लेका रहा न अगर तुन इसको मने से बचा लिया न तो कुतों के तेहास में तेरा नाव इंसानों से उपर लिखा जाएगा यह क्या करें नहीं सुनतो सभी एव यह कुते को क्या बोला निराश होके चला गया अरे मैंने तेरे वाद से बोला है चार दिन से भूका इसके वाद से कहीं से चार हडियां चुरा के ला हां तो वो क्या बोला बोलता कुते से हडियां मंगते शरम नहीं तो कुता कहींगा नाला है कुता यहाँ नहीं तेरे को नहीं बोला है यार जाने देना क्यों कुछ थे खमूझ लग रहा है यहां ठीक जाने दा नमस्ते बाई सार जा बढ़ें जा जा जमते ना एई यार जी वाजिये यार कि अब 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 कि अब अब प्रॉप प्रॉप एक यार्ग एक यार्ग एक यार्ग हलो हलो मैं आ रहा हूँ एक्सिदेंट इस गाड़ी के मालिक का पता चाहिए ठीक है एक अपने के बाद पता ले जाना कर आकर पता ले जाना शाम को पता मिल जाएगा एक घंटे के बाद पता ले जाना आपको बता चाहिए न अभी देता हूँ आप बैठे न हाँ हाँ वसंद विहार मलाबार हिल बंबई और जाने का रास्ता भी बताता हूँ देखिए यह जो मलाबार हिल बस्टेन पर आप उतरेंगे न वहीं से एक लेट रास्ता जाता है वहीं से चौथा बंगला है वसंद वियाद आप समझ करता था जब तुम आई लव यू कहके गायब हो जाती थी खैर मैं किसी का कर्ज नहीं रखता आज मैं तुम्हें ऐसा तौफ़ा दूंगा जो तुम हमेशा याद रखोगी क्ल चाहरोच क्लों। क्लों। क्या बोला बे? क्या बोला तू? क्या बोला तू? क्या बोला तू? नहीं कुछ नहीं फिर से बोल! क्या बोला तू? कुछ भी नहीं बोल! ए! आपने आपको क्या समचता तू? इधर का ददा नाई राजा पुलिस फाइल में तेरा नाम पढ़ा आज से एरिया मेरे अंडर में है आएंदा अगर तेरी एक भी कम्प्रेन होई इस्पेक्टर यह आम रास्ता है तुम्हारा घर नहीं आम रास्तों से ही तेरी जैसी गंदगी साफ करना पुलिस वन्हों का काम है वर्दी के बल पर उचलने वाले पुलिस अफसनों से राजा डरा नहीं करता है जाओ मैं दूआ करूँगा कि वो दिन जल्दी आए मैं पूछ सकता हूँ मेरा जुर्म क्या है किस बन्याद पर मुझे या लाए गया है बेना लाइसेंस के रिवन वर रहना और गैर कारूनी खतरनाक जहर पोटेशम साइनाइट बनाना अगर जुर्म नहीं तो क्या है यह जूट है चालीस कतलों के जिम्मेदार यूपी के खतर राक मुझे रिम मुन्ना को अपने घर में छुपाना यह जुर्म नहीं तो क्या है यह किस ने कह दिया आपको विलास राओ चौदरी केज से जुड़े तमाम पुलिस अपसरों की एक साथ हत्या यह सब क्या है यह बेबुनियाद है तुम्हारे फार्म हाउस से मिले यह सारे काखसाद बताते हैं कि तुम विलास राओ चौदरी के सिर्फ यह ही नहीं बल्कि उसके तमाम गुनाओं के परावर के साथ यहो यह बिल्कुल जूट है अगर ये जूट है तो लग अलग बैंकों में तुम्हारे नाम जो 25 लाख रुपे जमा है वो कहां से आया तुम्हारे पास बंबई में 4 फ्लैट है पाहं है जिनकी कीमत एक करूर रुपे आ हो कहां से आया आखर विलास राव बच्चों को छोड़ेगा नहीं और पुलिस डिपार्टमेंट तुमसे मार पीट कर सब कुछ उगुलबा लेगा अब तुम्हार पास एक रास्ता बचा है तुम विलास्राव चौधरी के खिलाफ सरकारी गवा बन जाओ देखो अब राओ मत यह राज राज ही रहेगा हम तुम्हारी और तुम्हारे बी बच्चों की सिक्यूरिटी की पुरी जिम्हेदारी लेते हैं जी क्या करना होगा यह हम तुम्हें वक्त आने पर बता देंगे जाने दो इसे करने के बाद करने के बाद कहीं जाके हिरोएन ने हांकिये अरे बात है के बस अकड़े ही रहते हैं इंस्पेक्टर कुडी चंगी है जोडिवी मस्ता विडू अपिछू क्यों चल्के क्यों क्योंट क्योंस लाद नेक्टर लाइसेंस अब भी तो दियाता लाच्छ लाइसेंस नहीं है बिना लाइसेंस की गाड़ी चलाता है इंस्पेक्टर शुक्ला इसको लॉक अप में बंद करता हूँ दो चार गंटे हावालात की हावा कि लागे छोड़ देना अब हो इंस्पेक्टर बार निकल जिससे तेरी दुश्मनी वह खुद आया है मेरा गुस्ता होड़ों पर क्यों निकालता है अगर अपनी मां का दूद पिया तो बारा कर मेरे सब मुकाबला कर बार निकल पार निकल सले अगर! किस जुर्म है बिना जुर्म के आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते समझें किसी को भी अरेस्ट करने से पहले वारंट की जरूरत होती है तुम्हारे आफिसर को ये भी नहीं पता क्या नाम है तिरा कि मैंने पूछा नाम क्या है तिरा सिधार्थ पूरा नाम पूरा नाम सिधार्थ क्रिश्नकान धर्मादिकारी क्रिश्नकान कौन है क्रिश्नकान मेरे पिता जी का नाम है तुझे कैसे मालूम वही तेरा बाप है ये अरेस्टिम नौ चार्ज ओन ड्यूटी पुलिस इंस्पेक्टर पे हाम्ला मेरी इजादत के बगार इसकी जमारत नहीं होगी मेरी इस्मार्ट भाईयो हर हाथ को काम और हर घर में पानी और बिजली ये हमारा चुनावी नारा ही नहीं था बलके आप लोगों के साथ हमारा एक वादा था और आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हम अपना वादा हमेशा पूरा करते हैं इसलिए आप लोग बेफिक्र होकर घर चले जाईए लेकिन चौदरी साब आपको चुनाव जीते हुए तो दो साल हो गए अरे भाई देश में सांपरदाइक दंगे फसाद भी तो हो रहे हैं सेंटर के क्या हाल है यह तो आप लोग अच्छी तरह से जानते ही हैं हर छे महिने के बाद एक नया नेता चार MPs को लेकर एक नई गौर्मन्ट फॉर्म कर लेता है और हम जब भी जनता के लिए कोई नई योजना बनाते हैं पता लगता है कि सेंटर में मनिस्ट्री बदल गई अब इन हालात में हम क्या करें भाई मौका भी तो मिलना चाहिए हां अभी तीन साल और हैं और यह जो हमारी मौजूदा गौर्मन्ट है ना यह एक नमस्थाई अब आप देखिये का हम अपनी जनता की सेवा किस तरीके से करते हैं अब आप लोग जाए चाधरी साहथ को किसी और मीटिंग में भी जाना है जी नमस्ते नमस्ते जन्यवाद तो आज तुम्हारी यहां भी आने के हिम्मत हो गई मुझे यहां मेरी हिम्मत नहीं बलकि मेरी मजबूरी लाई है जानती हो तुम्हारी मजबूरी कितने पैसे चाहिए मैं पैसे मांगने नहीं आया हूँ सिधात को पुलीस ने गरिफतार कर लिया है और उसकी जमानत नहीं हो रही है तो मैं क्या करो आपके बेटे ने ही उन्हें गरिफतार किया है तो तुम्हारे भाई ने जरूर कुछ ऐसा किया होगा जिससे गौतम को अपना फर्ज निभाने के लिए उसे गिरफतार करना पड़ा नहीं, उन्होंने अपना फर्ज नहीं, बल्कि अपनी दुश्मनी निकालने के लिए से धात भेया को गिरफतार किया है बेहन, गलती चाहे किसी की भी हो, लेकिन इज़त तो इस घर की ही दाव भी लगी है ठेरो कहते है अ्यूमना कहा है कहा है कहा है झा झाँ एफ लाग्ट पान था हना में तोर सफने कोया हुआ है इंग है अजय कोनगा लगान था थे खींहा है में ऑल साफ है इंग आप है अच्ञट है इंग है सिधार्थ, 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 शुक्रिया, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि वो कौन सी वज़े थी जिसने आपको उसकी जमाना देने पर मजबूर किया? मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं मा, ऐसी कौन चीज ज़रुवात आ गई थी कि जिसने न्याय मूर्ति किस्नकान धर्म अधिकारी की बीवी मेरी मा को उस आवारा बच्चलन की जमाना देने के लिए पुलिस स्टेशन तक जाना पड़ा, क्यों मा क्यों, इसलिए कि उस आवा पारिस की तरह पड़ा रहेगा। शायद आप ये भूल रही है मा, यही है वो लोग जिन्होंने आपका सुख, आपका चैन, यहां तक कि आपका हक छीना है, यही है वो सौतर। एक बात तुम कभी मत भूलना बेटे, तुम्हारी मा को अपने हक से ज्यादा, अपने पती की इज़त कहीं ज्यादा प्यारी है, कहीं ऐसा नहों कि मा के गवरों के लिए जो लड़ाई तुम लड़ रहे हो, उससे तुम्हारी पिता की इज़त पर दाग लग जाए। प्रप्शो लड़ कर दो, वी रफे उन्हारी प्राव कैज़ता प्रुम्हारी अपने में लड़ाई। यह बहुत इंपॉर्टेंट और सिक्रेट डॉकुमेंट्स हैं इससे आपको बिलास राव की दूसरी गदिवुद्यों की जानकारी मिलेगी और रतलाम वाली फैक्टी के डॉकुमेंट्स मैं जल से जल पहुंचा दूंगा धर्मादिकारी साब को बता दीचेगा सुनिए मेर यह बच्चे को कुछ नहीं हो गया न है यूज मी सर यस इस्क्यूज मी कुलाबा पुलीस टेशन इस्पेक्टर कौथम स्पीकिंग कौथम में अजली कौथम डैडी की तपत अचानक बहुत खराब हो गई है जल्दी से आजाओ ना अच्छा क्या वह उन्हें पूछो मत नफ्स ठक ठक चल रही है तिल ठक ठक कर रहा है किसी डॉक्टर को भेजता हूँ डैडी ने सर्फ तुम्हें बुलाने के लिए कहा है कभी लाइफ में तरक्की नहीं करेगा किसी ने सची कहा है पहलवानों की अकल घुट्नों में होती है अब मैं क्या करूँ कुलावा पुलिस टेशन इस्पेक्टर गॉतम है आई वान दे कमिशनर अफ प्लीस लुप मुझे य ओफिस में मजाग बिल्कु अगर अंग्रेजी नहीं समझते तो हिंदी में सुनो मैं कमिशनर साफ से बात करना चाहती हूँ ओके एक्स्कूज मी सर् किसका है आपकी बेटी हलो बेटी क्या हुआ डाडी घर में चोरी हो गई है चोरी हो गई मैं अभी आता हूँ नहीं आपको आनकी कोई जरूत नहीं बड़ी मामूल इसी चोरी है और किसी मामूल इसी चोरी के लिए इतने बड़े कमिश्र का आना इसी तुन्या हासे गी किसे छोड़े मोडे हवलदार को भेज़ दीजे हवलदार को भीड़ो वो क्या inquiry करेगा हाँ मैं इंस्पेक्टर गौतम को भीज रहाँ इस्पेक्टर गौतम वो लेकिन अभी वो तो नया है यह वर्या कुछ नहीं एक बार किसी की पीछे पढ़ गया ना तो फिर छोड़ता नहीं है तो फिर उसे मेरे पीछे पढ़ने के लिए काहिए ना क्या मतलब था चोर के पढ़ने के लिए काहिए आप अब दॉक्तर खुषकवरी आट महीने यह सब क्या चक्कर है चक्कर तो हम दोनों के किस बतने चलाया कितने मैसेज वजवाए बहुत समाट समस्ट आपने आपको माजी को देती हूँ यह खुषकवरी तो अब यहां से जाओ मैं प्रामिस तुम्हें कल आके मिलूँग यह कैसे हो सकता है कि मैं यहां तक आई और माजी से ना मिलूँ वो वो क्या सोचेंगे अपने होने वाले बहु की बारे में क्या सिधार कौन है यह लड़की मा वो नमस्ते माजी अब मैं अपने मुसे क्या कहूं आप अपने बेटे से ही पूछ लीचे ना खुशकबरी ऐसी है अगर आप सुनेंगी तो खुशी से फूली नहीं समाएंगी अच्छा माजी मैं चलती हूँ बाई गीता अच्छा वह जो चारली ने मुझे तुमारा पता पता दिया अब तुम्हें हरूस आँगी समझे बाई अच्छा तो फिर तु इतना परेशान क्यों है परेशान और मैं नहीं मा क्या बात कर रही हो तुम्हें तुम मा से कुछ छुपा रहा है सच सच बता ये लड़की कौन थी अरे मा वो रहा चलते हुए ऐसे मिल गई मैं और कुछ नहीं अच्छा तो उसने ऐसी गंदी हरकत की हमारे दोस्त के साथ हाँ यार बनाया है जिसने तुमको देखो उसे कैसे हम बनाते हैं मा बनने से पहले भावी उसे हम बनाते हैं अच्छा जाके बैक आंटी जी आपके साथ ओटल में आने का मसा ही कुछ और जीतना भी खाओ अरे अरे एकता ये क्या कर रही हो तूम नमस्ते जी डॉक्टर ने ये सब चीजे क्हाने से मना किया नो मे classroom क्या हो अच्छी कर गुषब ख्योआई वही तो आंटी जी वही जो एकता ने आपको बताना चाहिए था बाइदर वे एकता देखो मैं तुम्हारे लिए क्या-क्या चीजे ले आया हूँ कच्छी केरी, इमली, तुम्हे खटी चीजे खाने का बहुत चोक है ना यह क्या हो जाए हूँ आउच बाइदर वे एकता यह मैंना कौन सा चल रहा है दूसरा, तीसरा, चौथा, पाच्वा, छटा या नौवा मैंना चल रहा है नौवा मैंना ओमाइग गॉड एकता यह सब्टेंबर मैंना ही तो चल रहा है ना बेटा तो फिर आँटी जी आपने तो मुझे डरा दिया था मैं उस कालेंडर वाले नवे मैने की बाप नि कर रहा हूँ मैं तो वो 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 मुभारक से अब आप से एक नहीं, दो दो पाटिया लेंगे क्योंकि अब आप एक नहीं, दो दो बच्चों के बाप बनने वाले हैं, जुनुआ, जुनुआ और अभी आभी हम डॉक्टर से, इनकी सोनोग्राफिक की रिपोर्ट मेले करते हैं बेटा तुम बैठाओ, इटिएट्स देखो, तुमने वरसा जो भी किया है पीस, पीस, बाइद वे, कौन थी है? मेरी, अपनी आँठी, जिनका स्थुने में कोई नहीं है ना पती, ना बच्चे, इन्होंने ही मेरी परवरिश की है अच्छा वेरी बैठ अच्छा आँटी जी, नमस्ते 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 वाबर जी, नमस्ते वेरी सर्थ, आइ लव रव मैं और अंजली शादी करना चाहते है बेटे हर बाप को उसकी बेटी प्यारी होती है मगर अंजली को मां खभी प्यार मैंने दिया है अगर वो खुश है तो मुझे कोई इत्राज नहीं मगर मैं यह नहीं चाहता के अंजली के साथ भी वही हो जो धर्मा दिकाई के साथ इस मावने में मेरे पापा को बीच में मतलई है I'm sorry, Gautam तुम्हारी शादी की बात हो रही है तो तुम्हारे पापा की जिक्र तो आए गई ना किष्नकान जी आए नहीं अभी तक बस आते ही होंगे देखो बेटी हम लोग लड़के वाले हैं क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता हमसे पहले लड़की के पिता के यहां होना जरूरी था अरे बही एक बेटी के सगाई से ज्यादा जरूरी काम एक बाप के लिए और क्या हो सकता है अरे आप लोगों ने तो कुछ लिया यह नहीं मैं आपके लिए ठंडा लेके आता हूँ मा अब तो आपको पता चल गया ना कि बापा हम सबको कितना मांगते हैं देख यह खुशा करने का समय नहीं है वो ज़रूर आ जाएंगे तु बहाँ जाकर उन लोगों को समाल मैं उन्हें कब तक समाल हूँ मां मैं जानता हूँ पापा जान बुझकर नहीं आ रहे हैं आखिर मैं उन लोगों को क्या कहूँ मां वैया वैसे भी मुझे यह लड़का पसंद नहीं है तु चुप कर देख खुश्या मत कर जा बहाँ जा तू तुम्हें विशादी करने के लिए यही मर्द मिला था बहुत हो चुका अब चले मेरी बात तो सुने प्लीज मेरी बात तो सुने प्लीज देखो बैटे हम लोग उनमें से हैं जो अच्छे खांदान के साथ रिष्टा जोड़ना चाहते हैं खले वो खांदान पहली बीवी से हो या फिर दूसरी से खांदान उसे कहते हैं जिसका कोई जन्मदाता होता है एक बीवी और रखेल में फर्क होता है बेटे मेरा गिरे बन पकड़ने से कोई फाइदा नहीं अपने बाप से जाकर पुछो उसने तुमारी मा के गले में मंगल सुदर पहनाया था यसे दिल बहलाने के लिए बापकाई बापकाई पापा चलिए मेरे साथ सिधार्थ पेटा मेरी बात तो सुनो आज तक वही तो करता आया हूँ लेकिन आज मैं किसी के नहीं सुनूँगा आपने उन लोगों को गीता के रिष्टे के लिए बुलाया था ना और उनी लोगों ने मेरी मा का रिष्टा एक बाजारो अरत से जोड़ दिया आपको अभी और इसी वक्त मेरे साथ चलकर उन लोगों के ये बताना होगा क्या आपका और मेरी मा का क्या रिष्टा है अचे धार तुम्हारी दादी माँ आपको मेरे साथ नहीं आने देंगी यही कहना चाहते हैं न आप लेकिन आज मैं किसी के नहीं सुनूंगा दादी माँ की भी नहीं क्यूंके आज उनकी और उनके खांदान की इज़ट का नहीं बलके मेरी मा की इज़ट का सवाल है पेटे यहाट है समझा रहा मत मुझे तादी माँ मैं आपके बेटे को अपने साथ लिये जा रहा हूं और आज आप उन्हें नहीं रोक सकती आज तक आप बोलती रही और मैं सुनता रहा लेकिन आज आज आप कुछ नहीं बोलेंगे कुछ नहीं आप क्या मैं सवाल कर दो अब चानाल कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो दो, कर दो कि दो दो, बढ़खो एको दो, दो, दो कि अ हैृ। दोज समय उना है अबे सीधे बैटना एर क्यों हवाईजास के तरह टेक-उफ कर रहा है टेक-उफ नहीं कर रहा हूं वो दो दिन से हवा खा खाके और पानी पी-पी के पेट में गैस भर गई यह वो निकाल रहा हूं अब आदो मरने से क्या हुआ तीन रुपए मिले सब समझते हैं अब पबली बहुत शैनी हो गई है और तीन रुपए में एक प्लिट भजिया भी नहीं आता है एक काम को तू दूसरा आइडिया मेरे पास अरे क्या करता सूचने देता कि नहीं मेरे नजवानों मेरे देश वासियों मेरे भाईयों इसको देखो यह आपके सामने अपाहेज लंगणा लूला मजबूर बैठा है यह विकारी नहीं है यह सिपाई है यह हवलदार वफादार है यह जब अपने घर से निकलता था वरदी पहिन कर तो चोर अपने घर में अपने बिल में घुच जाते थे लेकिन एक दिन उन सब लोगों ने मिलकर इसको इतना मारा इतना मारा किसके हैंडियां के लेके गूदे की तरह नरम होके रह गई तो आज यह अपने गाव वापर जाना चाहता है अपनी मा के पास लेकिन अफसोस इसकी मादेश की आखरी कुणे में रहती है जहान न ट्रेन जाती है न बस जाती है न लोरी जाती है न कोई सड़क जाती है और अगर मैं इसको बाइल गाड़ी में बिढ़ा कर लेके जाओंगा तो यह चार जिलम के बाद उधर पहुंचेगा तो फिर इसक ताकत नहीं थी वहावाइजास में कहाँ से जा सकता है लेकिन हां आप लोग अगर मेरवानी करें तो यह अपनी माह के पाथ जा सकता है लावे भगान तुम्हारा भला करें तुम्हारे बाल बच्चों को सुखी रखें लावे तरी की फिली भड़ते जब लेग। कि अज़ने कि अजग कि राद्य सिंदुनेकर स्केशच कुछ पूरे ख़िए. सेट आपयाना सबस्क्करने अब ठेरता कि नहीं है अब चुपके नहीं है देते जा भाई देते जा भाई ला भाई धिर्वानी उदर पीचे कोई है अरे यह तो ठीक है यार पब्लीक को बेखुप बढ़ाता है बार साल को मुद्धिया अरे जोपाले चले का पासा करप दो पोăngा पासाख चले को जिसे विए mention है word you सुन्दर लड़की को रात में अकेले खाली डिब्बे में सफर करना नहीं चाहिए अकेली लड़की देखकर खाली डिब्बे में कोई भी अंदर आ सकता है पास बैट सकता है कही भे हात लगा सकता है अपने बाप धर्मादीकारी को जा के समझा दे जा उधरी कमिशन की रिपोर्ट सोच समझ करते वरना एक देन वो घर से निकलेगा सही सलामत लेकिन पहुचेगा तुकडे तुकडे होका दो सुनियों उस टब्बे में गुंडा बैटा है वो गंदी-गंदी बाते कर रहा है कह रहा है वो कुछ भी करेगा और जानते हो वो वो पापा की कमिशन के बारे में कुछ कह रहा था उसने धमकि भी दिया कि पापा के वो टुकणे टुकणे कर देगा मैं तजक है रहे हूँ क्या बोला वे तू? क्या बोला? किसको गाठेगा? हात लगायगा? किसकी ढ़ेगा? हात लगायगा? लगा हाथ, लगा हाथ, लगा हाथ, लगा हाथ, लगा हाथ, सॉले, हाथ लगाने की बात तो दूर अगर आख उठा के भी देखा तो तेरी दोनों आखे निकाल दूँगा, चल्वाट, अपै चाप, आईये न, अच्छा चलो, बह्या, शुक्रिया, भी जाएये, लगा हाथ, आखे बडूएये मैंचे की अच्छा चाह प्याणा प्यारे, शुक्रिया, आख coffee, शुक्रिया, बह्या, अखोरा अर। आज अगर गौतम भाईया नहीं हो तू जिदार जिदार इस नीचता पे उतर आया तू पापा का जरा भी ख्याल नहीं तुझे काश तू मेरे कोक से पैदा ही नहीं होआ होता चल पापा का यू सिधार्ट, इनसान को जिन्दगी में समझाते करने पड़ते हैं उसके बिना जिन्दगी नहीं चलती ये सुर्माई रात अधेरी से उचाले का एक समझाता है बेवे कितना खुबसुरत है क्या तुम अपनी जिन्दगी को इतना खुबसुरत नहीं बना सकते बेखता हो, बेशरम गंदी नाली के कीड़े, तेरी ये हिम्मत के विलास्रा और चौधरी के सफेद दामन पर दाग लगाने की कोशिच करे, डैडी पगवाज मत कर तुझे शायद मेरी ताकत का अंदाजा नहीं देख लिया आपने, प्यार करने वालों की ताकत का अंदाजा रखेल की आउलाद, अपनी आउकाद भूल गया तू, ये विलास्रा और चौधरी का थप पर तो सिरफ आने वाले तोफान का आगाज है, अंजाम बहुत प्यानक होगा प्यार की ऊञ्लाद, अपनी आउकाद भूल गया दू प्यार की आउड़ाक अपनी आउकाद भूल गया तू एड़ी तेरी ये हम्मत! मैं ऐसा हर्गिस नहीं उने दूंगा उस हराम दादे की जंदगी में अंदेरा नहीं भर दिया तो मेरा नाम विलासा उचोदरी नहीं गलती मेरी थी जो तेरी भुआ के पास तुझे पढ़ने के लिए छोड़ दिया अब यह गलती नहीं होगी डैडी आपने इन चंद तस्वीरों के तुकड़े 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 दिये मगर शायद आप यह भूल रहे हैं कि एक तस्वीर यहाँ भी है मेरे दिल में बढ़ाई हाथ और चेड़ा ले इसे चेड़ा ले इसे आज के बाद तुकर से बाहर ने जा सकते यह खामोशी कहीं आने वाले तुफान से पहले की तो नहीं हाँ यह वही खामोशी है जिसका अंत तुमारे खानदान की आखरी चीख से होगा नहीं चौधरी साहब सिधार्त इतना कमजोर नहीं कि तुमारे गीदर भप्कियों से डर जाए सिधार्त सफेद दामन वाले चौधरी को यह बताने आया है कि तुमारे थपड का जवाब मैं उसी वक्त दे रेता मगर मैंने तुमारा लिहास किया क्योंकि तुम उस लड़की के बाप हो जिसे मैं प्यार करता हूँ और हाँ तुने जो मुझे गाली दी थी उसका जवाब भी साथ लाया हूँ रखेल औरत की कोई जात नहीं होती चौधरी और नहीं कोई औरत इसी जायज और नाजायज आउलाद की मा कहलाती है वो तो सिर्फ मा होती है मा मैं बीटा रखेल कई से ही वगर एक बाप का हूँ लेकिन तुने इस समाज को और देश को अपने खिनों ने पापों से गंदा करकी ये साबित कर दिया है तु एक बाप की नहीं कई बापों की उलाद है खामोश हरामजादे जिला मत चौदरी एक दिन इसी चौकट से तेरी बेटी की डोली लेकर जाओंगा ये उस मा की उलाद का वादा है तुस्से अब तो ऐसी तबाही मचाओंगा के पूरे धरमदिकारी खानदान की नसली खत्म कर दोंगा प्रतलाम चौदरी साब की फैक्री से ही आ रहे होंगे हां नहीं वो धरमदिकारी साहब ने ये फाइले मंगवाई होंगी नहीं ये मेरी परसनल पाइले है परसनल और कौन-कौन सी फैले तुमने धरमादिकारी तक पहुचाई है मैं कोई नहीं लाओ मुझे दे दो मैंने पहुचा देता हूं नहीं ये मेरी परसनल पाइले है बस रगो मिस्टर सकसेन अगर चौधरी साहब वफदार के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो गदार के लिए कुछ भी करा सकते हैं कर दो तो तू सरकारी गवाह बन गया चौधरी का डर नहीं लगा पुलिस के मार से डर गया हाँ मैं सिर्फ चौधरी से डरता हूं बस उसका हुकुम मानता हूं पहाँ लगाँ कि ऑग उसा भी कि लिए कि अर्रोगी कि यूद भी कि अर्वाण पहाँ पहाँ कि अर्ण पहाँ कि अर्ण जनाब धर्मादिकारी साहाब होली के शुब अफसर पर ऐसी शुब खबरे नहीं बढ़ा करते नमस्ते भाबी आज हमने फिर से आपको एक बार चौका दिया ना इस बार तो आपने कहीं दरुदर कैमरे लगा कर नहीं रखे हुए ना धर्मादिकारी साहब आज होली का दिन है पुरानी बाते भूल जाएं देखिए हम तो ठहरे पॉलिटीशन लोग हर उल्टी बात का कोई सीधा मतलब निकाल लेते हैं नहीं अब आपकी इंक्वारी से हमें तो कुछ फर्क पड़ा नहीं तो क्यों ना इस बात का कोई फाइदा उठाया जाए कैसे हैं वो ऐसे कि आप प्रेस में एक छोटा सा स्टेटमेंट दे दीजे कि हमने विलासरों चोटरी के खिलाफ जो इंक्वारी की थी उसमेंसे कुछ नहीं निकला वो एक इमानदार आदमी है सचा आदमी है इससे मुझे अगली इलेक्शन में बहुत फर्क पड़ेगा मुझे अफसो से मंतरी जी आप अपना अगला एलेक्शन लड़ नहीं पाएंगा तो आपको अभी भी उमीद है कि इस इंक्वारी में से कुछ निकलेगा हुजूर आज तो इंक्वारी का आखरी दिन है आखरी दिन जरूर है में से कुछ नहीं हो सका तो कुछ घंटों में क्या होगा हाँ हो सकता था अगर मेरा सेक्रेटरी सक्सेना जिंदा होता लेकिन वो तो पड़ा हुआ है मुर्दा घर में और मुर्दे बोला नहीं करते मुर्दे तो नहीं बोला करते लेकिन कभी-कभी मुर्दों का खून कातिल का पता अपने आप दे जाते हैं क्या मतलब? मतलब ये कि मरने से पहले बस की सीट के पीछे खुद सक्सेना ने अपने खून से लिखा था कि उसका खून आपने करवाया है कल मैं कमिशन के सामने अपने रिपोर्ट रख रहा हूँ मिस्टो चौदरी इसलिए जी भरकर आज होली खेलीजिए क्योंकि ये होली आपकी जिंदगी की आखरी होली है कर अपने ने कर आए अपने प्याँ ठो खचोचक थांप सबस्राइब खरता कि उपका हय दज whenever चरिब नच्ट किव में में सब्राइब एक कि आ स्क्रव्ट सुट अप्र बीज, तुट सुटने, रुटना आ पुट रुटना तो को गट? कि यदिया को कि पड़ा जाए जाए तो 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 मुट तो में तो हूँ कि अपड़ा कि जो बहरुई कि अबग़ा अजय क्षब लिर्ण YOU! तो हैं ओिर्ण इस उपस्टारी हाओ लगता है पुरानी दुश्मदी है बप हांवार दुश्म, रामाricht लाओ धनाना है कर दो, कर दो, तो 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 तो! दुनिया के अंदर दोस होते ले भाईयों में अगर प्यार की मिसाल राम और लक्षमे ने काइम की है तो एक मिसाल तुम दोनों की भी है लेकिन प्यार की नहीं नफरत की खून खराबे की और क्या दिन चुना है अपनी नफरत का धिंडोरा पीटने के लिए आज होली के दिन जब दुश्मन भी दोस्त हो जाते हैं तो तुम दोने एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए तुम्हारी नफरत की तलवार ने तुम्हें नहीं बाटा बलकि तुम्हारे इस बाप के कलेजे के टुकडे टुकडे कर दिये उसके सपनों के मंदर और उसके उमीदों को चू जाते हो क्यों क्योंकि उसको लगता है कि उसका वंश बढ़ाने वाला कोई आ गया है लेकिन अफसोस मेरे दो बेटे मेरा वंश बढ़ाना नहीं चाहते बलकि उसको मिठाना चाहते हैं मेरे सर को फक्र से उंचा नहीं बलकि उसको शर्म से जुकाना चाहते हैं क्या क्या सपने देखे थे मैंने कि भगवान ने मुझे राम और लक्षमन दे दिये लेकिन मैं भूल गया कि तश्रत जैसे किसमत सबको नहीं मिलती क्या फर्क रखा है मैंने तुम दोनों की परवरिश में अरे अगर एकीन नहीं आता तो अपने इस बाप का सीना फाड़ कर देख लो इसमें गौतम के लिए प्यार भरा है तो सिधायत के लिए महबबत भी तुम्हारा आज ये बननसी बाप तुम दोनों से हाथ जोड़कर प्रासना करता है कि जिस इज़त को गैरों ने नहीं उचाला उसे अपनी नफरत की ठोकरों से धूल में मत मिलाओ दुनिया के सामने मेरा तमाशा मत बनाओ वरना याद रखना अपने बाप की इस बात को कि तुम्हारी इस हरकत के बाद दुनिया का कोई भी बाप भगवान से एक बेटे के बाद दूसरा बेटा नहीं मांगेगा मुझे तो दुख है कि इस दिन को देखने के बाद में जिन्दा क्यों हूँ शर्मातिये मुझे तुम दोनों पर पर हम पर्मातिये बाद पर्फ लास वब्य þкое कर दोस्ञ ह 2019 वब भी gebouch उल्मातिव गौतम तरे पापा कहा है ऑपरेशन थेटर में क्या हुआ उनको बोलना क्या हुआ उनको वो ठीक तो है आप चलिए मेरे साथ मुझे टाइट सेक्यूरिटी चाहिए मिस्टर पार्डिल आईस्यू में मुझे दो आदमी चाहिए मेरी इजादत के बगएर कोई अंदर नहीं आएगा सिवाए ऑफिशल स्टाफ के इस आप लिए प्लियर बे अलर्ट बिला स्राओ इस नमय बनी बारक वले बफले में नवरी बाटपांगो नम्म फ्टiçãoबल्च याड़ी वीटी से थारा टेज जाइए याश फ्ली वीटी से थारा टेज Croatia हेरी ñ बा morph cityह कराएं सुषिल Champ巧 Гοğğğğ.. sभ.. हुआ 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 है विलासरा अगर मेरे पापा अस्पताल से जिन्दा नहीं आये तो तू भी जिन्दा नहीं पचेगा ए लड़की कहा जा रही है ये पूजा के फूल है मैंने भगवान से मननत मांगी थी पाबा जल्दी ठीक हो जाए आप ये फूल उनके सिर की पास रखतीजे ना तुम को चाकर ही रखाओ जाओ मिन साब ये लड़की कोई बात नहीं कि विलास रखाओ चौधरी बार निकाल करिश्नकान धर्मादिकारी को कुचलने की साजिश में तेरे एक कुट्ते को अंदर बंद कर चुका हो मैं अब तेरी भारी है तुना तुना अब तुना अब को होजा है अब तुना रोक्टर कह रहे थे अगर बारा घंटों में उनको होश नहीं आया तो वो कुमा में चली जाएंगे तुम उनके पास जाकर बैठो शायद अब तुम जाएंगे अब तुम आएंगे तुम आएंगे तुम कुम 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 इनको छोगा दोने कर दोने कि एक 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 उसा हुआ गर आवार कि एक हस खरता है अब तो तेरी चिता ही जलेगी आप कोई फिकर मत करें सब ठीक हो जाएगा मैंने यहां के डॉक्टर्स को ओर्डर्स दे दिये हैं इनका अच्छे से अच्छा इलाज करें कोई कमी न छोड़ें कृष्ण कांत धर्म अधिकारी जैसे महापूरुष की जरूरत सिरफ आपको ही नहीं सारे समाज को है सारे देश को है किसी किसम की तकलीफ हो तो मुझे जरूर याद कीजेगा थैंक ये रॉक्ट तो यहां है तो किसी ने छुड़ाया ही होगा वैसे इस्पेक्टर यह हॉस्पिटल है और हॉस्पिटल में उची आवाज में बात नहीं करते हाथ जल जाएगा छोड़ दो इसे जो अपने बाप को संभालो चलो ड्रेवर बाहिया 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 पापको होश्या गया झाल गूएजाघ नहीं कर दोफ यहां हैскरब नहीं Nईी ? उसे बचना नहीं चाहिए चौदरी साहब हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं हॉस्पिटल में बहुत सक्यूर्टी है उसका इंतजाम हो जाएगा वेट किसे पूचिए सेक्यूर्टी आठाई जा रही है सर वाइलेस बेवी ओडर आया है खेतवाली में दंगा हुआ है हम सबको पोजिशन समालने के लिए का आ गया है पुलिस डिपार्टमेंट में और लोग नहीं है सर हमारे लिए यही ओडर है सिद्धार्थ तुम्हें पापा ने बुलाया है कौतम हमत से काम लो सब ठीक हो जाएगा भाया पापा आपको बुला रहे है लगता है जो जम्मेदारियां मुझे सुपी गई थी उन्हें मैं उन्हें मैं पूरा नहीं कर पाऊंगा मादा करो कि तुम दोनों मेलकर उन्हें मिदारियों को पूरा करोगे मादा करो झाल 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 सिधार, सिधार तुम्हारे पापा की जान खत्री में है क्या? मैंने खुद सुना है मेरे डैडी कह रहे थे शाहिद, शाहिद इसलिए यहां से सिक्योरिटी हटाई गई है मैं सच कह रही हूँ यह उसी के लोग है मैं पैचानता हूँ इन्हे हमें कमरा बदलना चाहिए डॉक्टर, हमें इसी वक्त कमरा बदलना होगा क्यो? हमारे पापा की जान खत्री में कल सुभे तक इस देश भग्त क्रिश्न कान धरम अधिकारी की चिता जननी चाहिए क्टौ। करूब ति inqu день क्टौ। क्टakah watching क्टौ। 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 हुआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए- cambio ठे हो गयोंग हट जा नाई होश्यारी नाई हट जा नहीं तो इस बुढ़े के साथ साथ तुम दोनों की खोबड़िया उड़ा दालूगा अरेस्थिम जल्दी जल्दी क्ष्पेस कर दो हृ ठुम को और जांव हृ वाई सुमयर्य जाई वाइस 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 की आपिम की चुरो कि याइस को वी आप के वहा अपिम के ऑंग आत वहा वाइस कि अरॉब टॉचर कि अरॉप टॉब टॉब आज है है कि आज अर गॉज भॉट वब दॉब कि अरॉब है और अर, थॉब ह계 observed कि कर दो तूजख पजम met इन् ही मैंज से जल पज़ जजग एला जख से दोन्से हैं था जलेesa जल जला जल भया कि ल्या कर दो अड्स जड़ा झाल करद पो कर दो पो कर दो जड़ा झाल कर दे व कर दो व वो लोग पीछा कर रहें कौतम वो लोग पास आ रहें गाड़ी टेज बगाओ गाड़ी भीकप ने ले रही है काड़ी की टंकी खोल करके आग लगा दो कौतम उनने टंकी में आग लगा दिए चारो तरफ आगी आगे सिधा तो कूचा कार। पापक कार धार बापा जेंटलमन आज हम सब लोग जमा तो यहां इसलिए हुए थे कि आज विलासराव चौधरी एंक्वाइरी कमिशन की रिपोर्ट अने वाली थी लेकिन मुझे ही बताते हुए बेहत अफसोस हो रहा है कि उस रिपोर्ट को पेश करने वाले नियाय मुर्ती पिष्णकांत धर्मारी करी अब हमारे बीच क्या हुआ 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 है सर अम्बूलन सुड़ाने के बाद हमें पता चला कि उसमें धर्मादिकारी नहीं था सर मिस्टर धर्मादिकारी वे प्रॉड अफ यू मिस्टर धर्मादिकारी सर ग्यच்पोंक सम्ग्पटsk़फー में यू बादिकांत प्रॉड़ाने आ प्रॉड़ाक हुआ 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 हु पुझे जब वो कर दो प्यज़ से लिट पुझे भुझे फुझे फुञब है आप फुझे भुझे उप आप लुझे पुझे भुझे लुझे लुझे झाल